वेलकम गाइस आज का target one million like and subscribe comment share जरूर करें। मेरे इस पर जान कुर्बान भाग सात। मधु और मीरा ने एक दूसरे को गले लगाया। मधु ने मुस्कुराते हुए पूछा अच्छा मीरा, हॉस्पिटल में तेरे कितने रुपए खर्च हुए थे? मीरा ने गुस्से में पूछा, ये पूछना जरूरी है? हाँ, मेरे लिए बहुत जरूर है, इसलिए प्लीज़ कोई ड्रामा मत कर और चुपचाप बता। मुझे सैलरी मिल गई है और अगर तूने नहीं बताया तो मैं हॉस्पिटल से पता कर लूँगी। मीरा ने मुंह बनाकर कहा, चेकअप और मेडिसिन के मिलाकर पाँच हजार रुपये। पंद्रह दिन बाद अंकल को फिर से चेकअप के लिए लेकर जाना है और डॉक्टर ने ये भी कहा कि अंकल बहुत जल्द फिर से चलने लगेंगे। मधु ने अपने बैग से रुपये निकाले और मीरा के हाथ में थमाते हुए कहा, ये पंद्रह हजार रुपये हैं, अबीर को ऑनलाइन ट्रांसफ़र कर दे। दरवाजे पर चाय लेकर खड़ी आरती ये सब सुन रही थी। उसने बिना कुछ कहे चाय की ट्रे बेड पर रखी और वहां से जाने लगी। माँ, मधु ने इतना कहा ही था कि आरती के कदम रुक गए और उसने पटलकर मधु की ओर देखा। मधु ने तुरंत कहा, I am sorry aunty. इतना कहकर मधु उठकर उनके पास गई और उसने आरती को रुपए देते हुए कहा, अबीर के लिए रुपए मीरा को दे दिए हैं, वो उसे आज ही ऑनलाइन ट्रांसफ़र कर देगी। आज हॉस्पिटल में जो भी खर्च हुआ था वो मीरा ने दिया था, इसलिए सैलरी में से उसे भी दे दिए। ये बाकी के रुपए हैं। आरती ने बिना कुछ कहे रुपए ले लिए और कमरे से जाने लगी तो मधु ने तुरंत कहा, मुझे शिमला जाने की इजाज़त देने के लिए थैंक यू माँ। आरती बिना कुछ कहे चली गई। मीरा को आरती का बिहेवियर देखकर बहुत गुस्सा आया, पर मधु की वजह से वो कुछ नहीं बोली। उसके जाते ही मधु मुस्कुराते हुए फिर से आकर बेड पर बैठी और मीरा से बोली, मीरा मैं पहली बार शिमला जा रही हूँ, वहाँ तो बहुत ठंड होती है न। तभी मोहन ने वहाँ आकर कहा, हाँ बेटा, वहाँ बहुत ठंड होगी, इसलिए गर्म कपड़े रखना बिल्कुल मत भूलना। अपने पापा की आवाज़ सुनते ही मधु बेड से उठकर उनके पास गई और घुटनों के बल बैठकर बोली, थैंक यू पापा, मुझे तो लगा था कि शायद आप और माँ नहीं मानेंगे, पर आपने इजाज़त दे दी। चाजियो। मोहन ने मुस्कुराते कहा, बेटा तेरा जाना जरूरी है, अगर नहीं जाएगी तो तेरा रिजल्ट बिगड़ सकता है, इसलिए इजाज़त तो देनी ही थी। अब खुशी खुशी जाओ और अच्छे से अपना प्रोजेक्ट बनाना। ठीक है जी पापा, मधु ने मुस्कुराते हुए कहा। मधु ने अपने बैग से रुपये निकाले और मोहन को देकर कहा, पापा ये आप रखिए। मोहन ने मधु के गाल को छूकर कहा, नहीं बेटा, इस बार ये रुपये तू अपने पास रख, इतनी दूर जा रही है, तुझे इनकी जरूरत पड़ेगी। पर पापा, मेरे पास वहां जाने के लिए रुपये हैं, कल आपने ही तो दिए थे। मधु ने इतना कहा ही था कि मोहन ने उसे टोकते हुए कहा, मधु इन्हें रख, मेरी खातिर प्लीज़ बेटा। ठीक है, मधु ने मुस्कुराते हुए कहा। तभी वहाँ मधु की पड़ोसी अपने हाथ में एक प्लास्टिक का डिब्बा लिए वहाँ आ गई। उन्हें देखते ही मधु मुस्कुराते हुए उठकर उनके पास आकर बोली, आइए प्रिया चाची, बैठिए न और हमारे साथ चाय भी पीजिए। प्रिया ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं यहाँ बैठने या चाय पीने नहीं बल्कि तुझे कुछ देने आई हूँ। गए उन्हें हैरानी से देखने लगी। प्रिया ने मधु को एक डिब्बा देते हुए कहा, ये मटरी और बेसन के लहू आज सुबह ही बनाए थे। तेरे चाचा जी को मोहन भाई साहब से पता चला कि तू शिमला जा रही है तो मैं ये तेरे लिए ले आई। इन्हें अपने सामान में रख लेना। मधु ने मुस्कुराते हुए उन्हें लगे लगाकर कहा, thank you चाची। प्रिया ने मधु के गाल को छूकर कहा, अच्छे से जाना और जल्दी वापस आ जाना। मधु ने सिर हिला दिया। मैं आरती भाभी से मिलकर आती हूँ। इतना कहकर प्रिया चली गई। मीरा ने तुरंत मधु के हाथ से डिब्बा लिया और उसे खोलकर लड्डू खाने लगी। मोहन और मधु दोनों को हँसी आ गई। मोहन ने मधु से कहा, मधु, अपनी पैकिंग कर ले बेटा। सारी चीजें ध्यान से रखना, कहीं जरूरत की कोई चीज छूट न जाए। आप चिंता मत करिए अंकल, मैं हूं न इसके साथ, इसकी सारी पैकिंग मैं खुद करूंगी, मीरा ने लड्डू खाते हुए कहा। मोहन मुस्कुराते हुए वहां से चले गए। उनके जाते ही मीरा ने मधु के मुंह में लड्डू ठूसते हुए कहा, टेस्ट कर, बहुत टेस्टी है। लड्डू खाते ही मधु सोच में पड़ गई। उसने मन ही मन कहा, इनके लड्डुओं का टेस्ट तो माँ के हाथों के लहू जैसा है। कहीं माँ ने ही तो ये नहीं बनाए। क्या सोच रही है? मीरा ने डब्बे से लड्डू निकालते हुए पूछा। मधु ने उसके हाथ से लड्डू लेकर फिर डिब्बे में रखकर कहा, ये रास्ते के लिए है और तू यही गप किए जा रही है। अब चल पैकिंग में मेरी मदद कर। मीरा ने मुंह बनाया और मधु की पैकिंग में हेल्प करने लगी। शिमला जाने की खुशी मधु के चेहरे पर साफ नजर आ रही थी। मधु ने अपने कपड़े बैग में रखते हुए कहा, मीरा, जब भी मैं टीवी में बर्फ देखती थी तो मेरा मन भी करता था कि मैं भी बर्फ देखे और आज देख मेरा ये ड्रीम पूरा होने जा रहा है। और कमाल की बात तो ये है कि इतने सारे शहरों में हमें प्रोजेक्ट के लिए शिमला ही मिला। मैं तो बहुत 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 एक्साइटेड हूँ। मीरा उसकी बातें सुनकर मुस्कुराते हुए अलमारी से उसके कपड़े निकाल रही थी, तभी उसकी नज़र एक स्वेटर पर पड़ी। मीरा ने स्वेटर उठाकर पूछा, मधु, ये स्वेटर ये कब खरीदी तूने? मैंने तो ये कभी नहीं देखी। स्वेटर देखकर मधु भी हैरानी से बेड से उठकर मीरा के पास आई और उसने स्वेटर को देखते हुए कहा, मीरा, ये तो मैंने भी कभी नहीं देखी। मीरा ने मुस्कुराते हुए कहा, हो सकता है कि हम दोनों ने ही इस कहीं से खरीदा हो और फिर हम ही भूल गए हो। मधु ने कुछ पल सोचकर मन ही मन खुद से कहा, पर मैंने तो ये कभी नहीं खरीदी। अगर मैं और मीरा साथ में ये स्वेटर खरीदते तो मुझे तो याद होता, पर मुझे तो याद ही नहीं आ रहा कि मैंने ये कब खरीदी।
कहीं पापा तो मेरे लिए नहीं लाए। इतना सोचकर मधु के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई और उसने मीरा से कहा, मीरा, ये जरूर पापा लाए होंगे। मुझे भी यही लगता है, इसलिए अब अपना दिमाग इस्तेमाल करना बंद कर और इसे बैग में रख। तेरी पैकिंग करवाने के बाद मुझे भी मेरी पैकिंग करने घर जाना, समझी मिस मधु शर्मा। इतना कहकर मीरा ने मधु के हाथ से स्वेटर ली और मधु के बैग में रख दी। इधर करण ने अपने ऑफिस के बाहर आकर अपनी गाड़ी रोकी। गार्ड ने जैसे ही करण की गाड़ी देखी तो दौड़ता हुआ आया। करण ने अपनी गाड़ी का डोर खोला तो गार्ड ने तुरंत डोर पकड़ लिया। करण ने अपने ग्लासेस निकाले और ऑफिस के अंदर आया। वो जहां जहां से गुजरा, ऑफिस के स्टाफ के लोग उसे देखते हुए खड़े होने लगे। करण सीधे अपने केबिन की ओर बढ़ा। आदि ऑफिस की एक लड़की को फाइल में कुछ करेक्शन करने के लिए कह रहा था, तभी उसकी नज़र सामने आ रहे करण पर पड़ी। उसे देखते ही आदि मुस्कुराते हुए करण के पास आकर बोला, अच्छा हुआ आप गए सर। मिस्टर मेहरा और वो बंसल जमीन के मालिक के साथ कुछ देर में आने वाले हैं। आदि, पीयूष को मेरे केबिन में भेजो। इतना कहकर करण ने अपने केबिन का दरवाज़ा खोला और केबिन में चला गया। उसके जाते ही आदि ऑफिस में पीयूष को ढूंढने लगा। करण आकर अपनी चेयर पर बैठा। बैठते ही उसने अपना पीसी ऑन किया। तभी वहां पीयूष ने दरवाजे पर नॉक करते हुए पूछा, May I come in sir? Come in Piyush. Karan ने माउस से अपनी मेल आईडी ओपन करते हुए कहा। पीयूष अंदर आया तो करण ने मेल चेक करते हुए पूछा, रहेजा से बात हुई? पीयूष ने तुरंत कहा, मैंने उसे फ़ोन किया था पर उसने फ्लैट देने से इनकार कर दिया है। बहुत ही बदतमीजी से बात कर रहा था। कह रहा था कि जब उसके पास रुपये आ जाएंगे तो हमारे रुपये दे देगा। इतना सुनते ही करण ने अपने मेल रीड करते हुए कहा, फ़ोन लगाओ उसे और मेरी बात करवाओ। इतना सुनते ही पीयूष अपने फ़ोन से उसे फ़ोन करने लगा तो करण ने पीयूष की ओर देखकर कहा, लैंडलाइन से लगाओ, अब तुम्हारा फ़ोन नहीं उठाएगा वो। पीयूष ने तुरंत टेबल पर रखे फ़ोन से रहेजा को फ़ोन किया। दूसरी ओर से रहेजा ने फ़ोन रिसीव करके कहा, हेलो, खुराना कंस्ट्रक्शन से पीयूष बात कर रहा हूँ। पीयूष ने इतना कहा ही था कि रहेजा गुस्से में बोला, लगता है मेरी बात तुझे एक बार में समझ नहीं आई। कहा था न तुझे कि जब मेरे पास पैसे आ जाएंगे तो दे दूंगा। अब अगर तूने मुझे फ़ोन किया तो पुलिस में तेरी और तेरे उस बॉस की कंप्लेन कर दूंगा कि रुपयों के लिए तुम मुझे जान से मारने की धमकी दे रहे हो। ये सुनते ही पीयूष के चेहरे के रंग उड़ गए। करण ने पीयूष को इशारा करके रिसीवर मांगा। पीयूष ने उसे रिसीवर दे दिया। करण ने जैसे ही रिसीवर कान से लगाया, रहेजा फिर से बोला, रहेजा के साथ तुम लोगों ने पहली बार काम किया है, इसलिए शायद जानते नहीं हो कि मेरे साथ काम करने वालों को पैसा भी मेरे हिसाब से दिया जाता है।
जितना मिल गया है उतने में ही खुश रह। ज़्यादा की उम्मीद करेगा तो बहुत पछताएगा क्योंकि तू नहीं जानता कि रहेजा क्या चीज़ है। करण ने कहा, बहुत अच्छे से जान गया हूँ कि तू क्या चीज़ है, पर शायद तू करण खुराना को नहीं जानता। अपना पैसा तेरे जैसे इंसान की हल्क से भी निकालना बहुत अच्छे से आता है। मुझे अब तू मेरी बात ध्यान से सुन। अगले एक घंटे में अगर मेरे तीस लाख रुपए मेरी टेबल पर नहीं आए तो बहुत बड़े झटके के लिए तैयार रहना। सिर्फ एक घंटा। ये सुनकर रहेजा बहुत जोर जोर से हंसने लगा और करण चुपचाप उसकी हंसी सुन रहा था। रहेजा ने हंसते हुए कहा, तेरे जैसे पचासों दिन में हजार बार धमकी देते हैं मुझे, पर आज तक किसी की हिम्मत नहीं हुई जो रहेजा की गिरेबान तक पहुंचे और उसका कुछ बिगाड़ सके, इसलिए अपनी धमकी अपने पास रख। अब तो तू अपने पैसे मुझसे निकाल कर दिखा। ये सुनकर करण अपनी कुर्सी से उठा और टहलते हुए बोला, एक घंटा, सिर्फ एक घंटा। उसके बाद तू दौड़ा दौड़ा मेरे पास आएगा और खुद मुझे या तो मेरे तीस लाख मुझे वापस देगा या फिर तेरी बिल्डिंग के दो फ्लैट मेरे वर्करों के नाम करेगा। शराफत से मेरी बात समझो और मानो, वरना करण खुराना को अपनी शराफत छोड़ने में चंद सेकंड भी नहीं लगते। एक घंटे बाद तू क्या करता है, इस बात का इंतजार रहेगा मुझे। इतना कहकर रहेजा ने कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया। करण ने रिसीवर नीचे रखा और पीयूष से पूछा, पीयूष, फ्लैट के पेपर्स रेडी है? जी सर, पीयूष ने इतना कहा और पेपर्स करण की ओर बढ़ा दिए। करण ने पीयूष से पेपर्स लेकर कहा, आदि को भेजो। जी, पीयूष इतना कहकर चला गया। करण ने पेपर्स रीड किए और कहा, करण खुराना से पंगा लेकर बहुत बड़ी गलती कर दी तूने रहेजा, अब तो तू गया। इतना कहकर करण ने पेपर्स की फाइल टेबल पर पटकी और अपना फोन उठाकर किसी को फोन किया। दूसरी ओर से कोई कुछ कहता उसके पहले ही करण ने कहा, तुम्हें मेरा एक काम करना है। दूसरी ओर से आवाज़ आई, बोलिए सर। करण उसे समझाने लगा कि उसे क्या करना है। दूसरी तरफ से फिर से आवाज़ आई, ठीक है सर, काम हो जाएगा। इतना सुनते ही करण ने कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया। तभी आदि केबिन में आया और बोला, सर, बंसल और उस जमीन का ओनर आया है, उन्हें लेकर आओ। करण ने फिर से अपनी चेयर पर बैठकर कहा। आदि तुरंत बाहर गया और बंसल और जमीन के मालिक को लेकर आया। बंसल ने अंदर आते ही करण की ओर हाथ बढ़ाकर कहा, मुझे नहीं पता था कि आप करण खुराना है, अगर पता होता तो ये डील सुबह ही फाइनल हो जाती। I am really sorry sir, मैं आपको पहचान न सका। करण ने उठकर उससे हाथ मिलाया तो बंसल ने अपने बॉस की ओर देखकर कहा, ये मिस्टर रतन ग्रेवाल है और वो ज़मीन इनकी ही है। Hello mister Khurana, mister Grewal ने करण की ओर अपना हाथ बढ़ाकर कहा। करण ने मिस्टर ग्रेवाल से हाथ मिलाते हुए कहा, हेलो, बैठिए। बंसल और मिस्टर ग्रेवाल करण के सामने वाली कुर्सी पर बैठ गए।
उनके बैठते ही करण ने भी बैठते हुए कहा, यह हमारी मुलाकात नहीं है मिस्टर बंसल, मैं और मिस्टर ग्रेवाल कई बार एक दूसरे से मिल चुके हैं। वैसे मिस्टर ग्रेवाल, अगर सुबह ये डील हो जाती तो बेहतर होता, पर अब आपकी ज़मीन के दाम गिर चुके हैं, इसलिए अब तो आपकी ज़मीन की कीमत डेढ़ सौ करोड़ भी नहीं रही है। इसलिए अब अगर मैं, करण ने इतना कहा ही था कि मिस्टर ग्रेवाल ने करण की बात काटते हुए कहा, इसलिए अब आप इस ज़मीन के डेढ़ सौ करोड़ भी नहीं देंगे, यही न? करण ने मिस्टर ग्रेवाल के सवाल का कोई जवाब नहीं दिया और आदि को इशारा किया। करण के इशारा करते ही आदि ने करण के सामने रखे टेबल की ड्रॉ से चेकबुक निकाली और चेक बनाने लगा। मिस्टर ग्रेवाल ने फिर से कहा, मैं जानता हूं कि जैसे ही आपने उस जगह सोसाइटी बनाने की अनाउंसमेंट की, मेरी ज़मीन की कीमत आधी हो गई है और मैं ये भी अच्छे से जानता हूं कि अब आप वो ज़मीन किसी को खरीदने भी नहीं देंगे, और अगर कोई अच्छी डील देखकर मैंने वो ज़मीन किसी को बेच भी दी तो वो भी आपका ही आदमी निकलेगा, इसलिए मेरी भलाई इसी में है कि मैं ये ज़मीन आपको ही बेच दूं, क्योंकि कोई रास्ता आपने मेरे लिए छोड़ा नहीं है। आप जितनी भी अमाउंट इस चेक में भरना चाहे भर दीजिए, मैं पेपर साइन कर देता हूँ। ये सुनकर करण बंसल की ओर देखने लगा जो सिर झुकाए खड़ा था। करण ने टेबल से फाइल उठाकर मिस्टर ग्रेवाल के सामने फेंकी। मिस्टर ग्रेवाल ने करण की ओर देखा और फिर बिना रीड किए पेपर साइन कर दिए। ये देखकर आदि मुस्कुराने लगा, पर मिस्टर ग्रेवाल अपसेट हो गए। उन्होंने पेपर साइन करके फाइल करण की ओर बढ़ा दी। करण ने फाइल लेकर आदि के हाथ में थमा दी। आदि ने तुरंत फाइल पर मिस्टर ग्रेवाल के सिग्नेचर चेक किए और चेकबुक करण के सामने रखकर कहा, सर। करण ने मिस्टर ग्रेवाल की ओर देखते हुए चेक पर सिग्नेचर किए और चेक फाड़कर मिस्टर ग्रेवाल की ओर बढ़ा दिया। मिस्टर ग्रेवाल ने चेक लिया और करण से कहा, thank you mister Khurana. इतना कहकर मिस्टर ग्रेवाल ने चेक देखा। चेक देखते ही वो शॉक्ड हो गए। उन्होंने हैरानी से करण की ओर देखा। करण ने खड़े होकर कहा, मिस्टर ग्रेवाल, मैं आज जिस भी मुकाम पर हूँ, अपनी मेहनत के दम पर हूँ। खुद ऊंचा उठाने के लिए मैं दूसरों को गिराने में विश्वास नहीं रखता। मैं जानता हूँ कि ये ज़मीन आपने छह महीने पहले ही एक सौ पैंतालीस करोड़ में खरीदी थी ताकि मैं ये ज़मीन न ले सकूं। मुझे बस ये ज़मीन चाहिए क्योंकि ये ज़मीन मेरी ज़रूरत है, पर अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए मैं आपका नुकसान कभी नहीं करना चाहता, इसलिए मैंने आपको इस ज़मीन की वही कीमत दी है जो इस ज़मीन के लिए आपको मिलनी चाहिए। ये डेढ़ सौ करोड़ का चेक तो आपको आज सुबह ही मिल जाता अगर मिस्टर बंसल मेरी बात मान लेते, पर कोई बात नहीं, ये भी अपना काम ही कर रहे थे। मिस्टर ग्रेवाल ने मुस्कुराते हुए कहा, मिस्टर खुराना, आज आपसे मिलकर मुझे सच में बहुत खुशी हुई।
आज आपने ये प्रूफ कर दिया कि क्यों आप आज इतने सक्सेसफुल हैं। मेरा भाई बंगलौर में एक होटल बनाने जा रहा है और मैं ये चाहूँगा कि मेरे भाई का होटल आप बनाएं। ये सुनकर आदि बहुत खुश हो गया। करण ने मिस्टर ग्रेवाल की ओर देखते हुए कहा, जरूर मिस्टर ग्रेवाल, यही तो बिजनेस है मेरा। बहुत जल्द मेरा भाई आपसे कांटेक्ट करेगा। चलता हूँ, बाय। इतना कहकर मिस्टर ग्रेवाल ने एक बार फिर से करण की ओर अपना हाथ बढ़ाया। करण ने उनसे हाथ मिलाते हुए कहा, मिस्टर ग्रेवाल, बंसल साहब को इनका कमीशन देना मत भूलिएगा। ये सुनकर बंसल के चेहरे पर भी मुस्कुराहट आ गई। बाय मिस्टर ग्रेवाल, करण ने इतना कहा और आदि को इशारा किया। करण के इशारा करते ही आदि ने तुरंत मिस्टर ग्रेवाल से कहा, आइए मिस्टर ग्रेवाल, मैं आपको बाहर तक छोड़ देता हूँ। इतना कहकर आदि उन्हें बाहर छोड़ने चला गया। उनके जाते ही करण ने टेबल पर रखा अपना फोन और फाइल उठाए और केबिन से बाहर आया। तभी उसके डैड की नज़र उस पर पड़ी। करण, करण के डैड ने उसे आवाज़ लगाई। उनकी आवाज़ सुनते ही करण उनके पास गया और उन्हें फाइल देते हुए बोला, डैड, सांवेर रोड वाली ज़मीन के पेपर्स। बलदेव ने तुरंत उसके हाथ से फाइल ली और देखने लगे। उन्होंने मुस्कुराते हुए करण से कहा, वेल डन बेटा। करण ने अपने फ़ोन से किसी को कॉल करते हुए अपने डैड से कहा, डैड, मिस्टर मेहरा कुछ देर में ऑफिस आ रहे हैं, प्लीज़ आप डील के पेपर्स पर सिग्नेचर कर दीजिएगा, मुझे किसी ज़रूर काम से बाहर जाना है। ठीक है। बलदेव के इतना कहते ही करण जाने लगा तो बलदेव ने कहा, करण, रहेजा से पैसे निकालने के लिए जो भी करो बेटा, खुराना कंस्ट्रक्शन की इमेज को ध्यान में रखकर करना। इतना सुनते ही करण के कदम रुक गए, पर उसने पलटकर अपने डैड की ओर नहीं देखा। बलदेव ने फिर से कहा, प्लीज़ ऐसा कुछ मत करना जिसकी वजह से मुझे एक बार फिर पुलिस स्टेशन आना पड़े। इतना कहकर बलदेव चुप हो गए और करण बिना कुछ कहे और बिना उनकी ओर देखे वहां से चला गया। बलदेव ने मुस्कुराते हुए खुद से कहा, इस लड़के को समझाने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि ये करेगा वही जो ये करना चाहता है। लगता है वकील को बेल के पेपर रेडी करने के लिए कहना ही पड़ेगा। इतना कहकर बलदेव फिर से अपने केबिन में चले गए। मधु रात का खाना बनाने के लिए किचन में पहुंची। वहां आरती वॉशबेसिन के पास खड़ी बर्तन साफ कर रही थी। ये देखकर मधु तुरंत उसके पास जाकर बोली, माँ आप रहने दीजिए, मैं कर लूंगी। आरती ने बर्तन धोते हुए कहा, कोई ज़रूरत नहीं है, तू जाकर अपनी पैकिंग कर, कल सुबह तुझे निकलना है। ये सुनकर मधु के चेहरे पर मुस्कान आ गई। मधु को मुस्कुराते देख आरती ने तुरंत बर्तन धोना छोड़ दिए। उसने वहां टेंगे टॉवल से अपने हाथ पोंछे। आरती ने वॉशबेसिन के ऊपर बनी अलमारी को खोला और उसने से एक स्टील का डिब्बा निकाला।
मधु चुपचाप खड़ी उसे देख रही थी। आरती ने डिब्बे में से कुछ रुपये निकाले और डिब्बा बंद करके फिर से अलमारी में रखकर अलमारी बंद की। वो मधु के पास आई। उसने अपनी बाईं हथेली से मधु की कलाई पकड़ी और उसमें रुपये रखकर कहा, ये रख ले, वहाँ काम आएंगे। मधु के चेहरे की मुस्कुराहट और बढ़ गई। उसे मुस्कुराता देख आरती ने तुरंत कहा, तेरे जाने के बाद कम से कम कुछ दिन तो मुझे तेरा चेहरा नहीं देखना पड़ेगा और मैं सुकून से जी सकूंगी। इतना सुनते ही मधु के चेहरे पर फिर से उदासी छा गई और उसने चुपचाप अपनी नजरें झुका ली। आरती ने फिर से कहा, अच्छा होता अगर तू कुछ दिन के लिए नहीं हमेशा के लिए इस घर से चली जाती और कभी लौटकर नहीं आती। वैसे तुझसे ये कहने का कोई फ़ायदा तो नहीं है, पर फिर भी कहना जरूरी है क्योंकि लौटकर तू इस घर में ज़रूर आएगी। अपने पापा के भरोसे की इज्जत रखना और वहाँ जाकर ऐसा कोई काम मत करना जैसा तेरी माँ ने किया था। ये सुनकर मधु ने हैरानी से आरती की ओर देखा तो आरती ने फिर से गुस्से में कहा, ऐसे मत देख मुझे। ये सब मैं सिर्फ इसलिए कह रही हूँ क्योंकि तेरी रगों में खून तो उस गिरी हुई औरत का ही है न जिसने एक शादीशुदा आदमी से गलत रिश्ता बनाया और मुझसे मेरा पति और आत्मसम्मान दोनों छीन लिया। तुझ पर भरोसा तो मुझे बिल्कुल नहीं है, पर फिर भी उम्मीद करती हूँ कि तू वहाँ जाकर कुछ गलत नहीं करेगी। इतना कहकर आरती गुस्से में फिर से बर्तन साफ करने लगी। मधु कुछ देर अपने हाथ में रुपए धामे वही खड़ी उन्हें देखती रही और फिर बिना कुछ कहे चुपचाप वहां से चली गई। मधु के किचन से बाहर जाते ही आरती ने पलटकर दरवाजे की ओर देखा और खुद को संभालकर फिर से बर्तन साफ करने लगी। रहेजा अपने ऑफिस में बैठा एक घंटा होने का इंतजार कर रहा था। उसने घड़ी की ओर देखकर मुस्कुराते हुए कहा, एक घंटा होने में सिर्फ दो मिनट रह गए हैं। इंतजार है मुझे ये जानने का कि करण खुराना क्या करता है। तभी उसका मैनेजर दौड़ा दौड़ा आया और उसने कहा, सर, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई। क्या हुआ? रहेजा ने हैरानी से पूछा। उसके मैनेजर ने तुरंत उसे लिफाफा देते हुए कहा, ये नोटिस आया है। रहेजा ने अपने मैनेजर की ओर देखते हुए लिफाफा लिया। मैनेजर फिर से बोला, सर, एमजी रोड पर हमारा होटल जिस जगह पर बना हुआ है वो जमीन हमने 25 साल के लिए लीज पर ली हुई थी। लीज खत्म होने में अभी दो दिन बाकी है और ज़मीन के मालिक ने हमें ये लेटर भेजकर उस ज़मीन की लीज आगे बढ़ाने से साफ मना कर दिया है। व्हाट? रहेजा ये सुनकर हैरानी से उठकर खड़ा हो गया और उसने तुरंत वो लेटर रीड किया और मैनेजर से पूछा, पर वो तो हमें वो ज़मीन बेचने के लिए मान गया था, कल ही तो मेरी बात हुई थी उससे। मैनेजर फिर से बोला, सर, पर अब उसने अपना इरादा बदल लिया है। मैंने उसे फ़ोन भी किया था पर उसने हमसे बात करने से साफ इनकार कर दिया है।
उसकी सेक्रेटरी ने बताया कि अब न ही वो हमें ये ज़मीन बेचेगा और न ही लीज आगे बढ़ाएगा, क्योंकि कोई और उसे इस ज़मीन की दुगुनी कीमत दे रहा है, इसलिए वो लोग ये ज़मीन किसी और को बेच रहे हैं। रहेजा ने गुस्से में पूछा, तो तुम यहाँ क्यों खड़े हो? जाओ और जाकर उस ज़मीन के मालिक से बात करने की कोशिश करो, क्योंकि वो हमें ये ज़मीन बेचने के लिए तैयार था, इसलिए ही तो हमने उस ज़मीन पर होटल खड़ा किया। अब वो दो दिन पहले कैसे ज़मीन किसी और को दे सकता है? तभी किसी ने रहेजा के केबिन के दरवाजे पर नॉक किया। आ जाओ, मैनेजर ने कहा। उसके इतना कहते चपरासी अपने हाथ में एक लिफाफा लिए अंदर आकर बोला, सर कुछ देर पहले ये कोरियर वाला देकर गया है। रहेजा ने उसके हाथ से लिफाफा लिया और उसे खोला। मैनेजर ने चपरासी को जाने का इशारा किया तो वो चला गया। रहेजा ने लिफाफे से लेटर निकालकर रीड किया, पर लेटर पढ़ते ही उसके चेहरे के रंग उड़ गए और वो कुर्सी पर बैठ गया। क्या हुआ सर? मैनेजर ने पूछा। रहेजा ने उसकी ओर देखकर कहा, गांधी नगर में जो हमारी बिल्डिंग थी जिसमें पचास किराएदार रह रहे हैं, उसे गिराने के लिए नगर निगम का नोटिस आया है। ये सुनकर मैनेजर भी शॉक्ड हो गया और उसने हैरानी से पूछा, क्या? रहेजा ने लेटर देखते हुए कहा, अतिक्रमण की वजह से वो ये बिल्डिंग गिराने जा रहे हैं। इसमें लिखा है कि हमारी बिल्डिंग 20 फीट सड़क पर आ गई है। सड़क चौड़ी करने के लिए कल सुबह 11 बजे उस बिल्डिंग को गिरा दिया जाएगा। इतना कहकर रहेजा ने गुस्से में उठकर खड़े होकर कहा, ये सब हो क्या रहा है? नगर निगम के अधिकारी हजारों बार अतिक्रमण हटाने वहां आते हैं और हर बार कुछ रुपये लेकर चले जाते हैं, तो फिर आज उनकी इतनी हिम्मत कैसे हो गई कि उन्होंने मुझे ये नोटिस भेज दिया? जरूर तुमने इस बार उन्हें रुपये नहीं भिजवाए होंगे। नहीं सर, मैंने उन्हें तीन दिन पहले ही चेक भिजवा दिया था, मैनेजर ने घबराते हुए कहा। तो फिर ये क्या है? रहेजा ने गुस्से में लेटर उसके मुंह पर फेंककर पूछा। जवाब मैं देता हूँ, करण ने रहेजा के केबिन के दरवाज़ा को खोलकर कहा। उसे देखते ही रहेजा शॉक्ड हो गया। करण रहेजा की ओर बढ़ा। रहेजा उसे देखते हुए कुछ कदम पीछे हटा। करण उसकी कुर्सी बैठा और उसने अपने दोनों पैर उसके सामने रखी टेबल पर रखे। ये देखकर रहेजा और उसके मैनेजर की आंखें खुली की खुली रह गई। वेलकम गाइस, हमारे चैनल पर नई है to subscribe and like comment share जरूर करें ताकि आगे की स्टोरी आप लोगों के बीच अपलोड कर सको।